Breaking news है लखनऊ से। माफिया डॉन mukhtar ansari को बांदा मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। सूत्रों के मुताबिक उन्हें दिल का दौरा पड़ा, जिसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ गई और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। वो लंबे वक्त से बांदा जेल में बंद हैं और उनकी तबीयत पिछले कुछ दिनों से खराब चल रही है। अमित सिंह हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अमित, क्या पता चल रहा है?
किशोर, एक बार फिर से gangster mukhtar ansari की तबीयत बिगड़ गई है और gangster mukhtar ansari को आनन फानन में बांदा जेल से निकालकर मेडिकल कॉलेज में लेकर जाया गया है। और सूत्र हमारे ये बता रहे हैं कि heart attack आया है mukhtar ansari को, जिसके बाद उसको तुरंत जे, जेलर जो है वो लेकर मेडिकल कॉलेज गए हैं, जहां उसकी हालत काफी ज्यादा नाजुक है, क्रिटिकल है, लगातार इलाज चल रहा है। अभी दो दिन पहले ही mukhtar ansari को मेडिकल कॉलेज से डिस्चार्ज करके वापस बांदा जेल लेकर जाया गया था। जी
तो अभी पता क्या चला है, हुआ क्या है?
देखिए, जो सोर्सेज हमारे बता रहे हैं कि heart attack आया अचानक और mukhtar ansari को जिस सेल में रखा गया है सी सी टी वी के जरिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उस पर निगरानी रखी जाती है। जैसे ही जो अधिकारी थे उन्होंने देखा कि वो उनसे heart attack आया है, वो असहज महसूस कर रहा है, तुरंत उसके सेल में जाया गया, उसको लेकर तुरंत मेडिकल कॉलेज जेलर पहुंचे हैं, जहां heart attack की बात निकलकर सामने आ रही है। हमारे सोर्सेज बता रहे हैं और उसकी हालत काफी ज्यादा क्रिटिकल इस वक्त है। दो दिन पहले ही mukhtar ansari की तबीयत बिगड़ी थी, यूरिन इन्फेक्शन और इसके अलावा पेट में दर्द, कॉन्स्टिपेशन की बात डॉक्टरों ने बताई थी, लेकिन आई सी यू में रखने के बाद जब उसकी हालत ठीक हुई तो उसे वापस बांदा जेल शिफ्ट कर दिया गया था, लेकिन एक बार फिर से उसकी तबीयत बिगड़ गई है। जी
और पहले आरोप लगाया गया था कि आ, स्लो पॉइजनिंग की जा रही है, उसके परिवार की तरफ से आरोप लगाया गया था कि धीमे जहर दिया जा रहा है।
जी हाँ, बिल्कुल किशोर, मुख्तार के परिजनों की तरफ से ये सीधे आरोप लगाया गया था। यहाँ तक कि mukhtar ansari ने बाराबंकी के जिला अदालत में एप्लीकेशन दायर की थी कि उसे स्लो पॉइजनिंग दिया जा रहा है और लिहाजा उसे और ज्यादा सिक्योरिटी दी जाए, जिसके बाद कोर्ट के आदेश पर उसकी सिक्योरिटी और ज्यादा बढ़ा दी गई थी। और जब दो दिन पहले उसकी तबीयत बिगड़ी थी उस दौरान भी उसके भाई अफजाल अंसारी, जो कि समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी है गाजीपुर से, उन्होंने कहा कि mukhtar ansari ने उनसे खुद कहा था कि स्लो पॉइजन दिया जा रहा है, तो वो खाने के बाद असहज महसूस करने लगता है, तबीयत बिगड़ जाती है, तो जिसके बाद ही यह आरोप निकलकर सामने आए थे। लेकिन जो जेलर थे बांदा जेल की तरफ से, सी टी जेल लखनऊ की तरफ से सीधे इन आरोपों को खारिज किया गया था। जी।
तो माफिया डॉन mukhtar ansari को बांदा मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया। जैसा अमित ने बताया, सूत्रों के मुताबिक दिल का दौरा पड़ा है, जिसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ गई, उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। लंबे वक्त से बांदा जेल में वो बंद हैं और उनकी तबीयत पिछले कुछ दिनों से खराब चल रही है। लेकिन mukhtar ansari को heart attack आने की इन खबरों के बीच लोकसभा चुनाव के माहौल में हर तरफ अंसारी परिवार की चर्चा शुरू हो गई। उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में mukhtar ansari और उनके परिवार का लंबे वक्त तक सियासी दबदबा रहा है। तो यह भी जाता था कि पूर्वांचल के कई जिलों में mukhtar ansari की ऐसी तूती बोलती थी कि वो जब चाहें, जिसे चाहें और जहां से चाहें चुनाव हरवा और जितवा सकते थे। लेकिन माफिया डॉन, गैंगस्टर और दबंग छवि के अलावा mukhtar ansari और उनके परिवार का रिश्ता महान स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी से भी जुड़ा है। कई मौकों पर mukhtar ansari ने यह दावा किया कि वो आजादी की लड़ाई में हिस्सा लेने वाले स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी मुख्तार अहमद अंसारी के पोते हैं। डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी उन्नीस सौ बीस के दशक में एक बड़े सर्जन थे। उन्होंने तब के मद्रास से मेडिकल की पढ़ाई की थी। बाद में इंग्लैंड से एम एस और एम डी की डिग्री लेकर सर्जरी पर रिसर्च शुरू कर दी थी।
डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी को गांधी जी का बेहद करीबी माना जाता था। गांधी जी से ही प्रभावित होकर उन्होंने कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता ग्रहण की थी।
और कहते हैं कि उस वक्त उन्होंने कांग्रेस पार्टी के लिए दिल खोल कर दान दिया था। डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी जामिया मिल्लिया इस्लामिया के संस्थापक सदस्य थे। वो जामिया मिल्लिया इस्लामिया के कुलपति भी रहे थे। उन्नीस सौ छत्तीस में निधन के बाद उनको विश्वविद्यालय में ही दफनाया गया था।